Vector space के बारे में एक छोटा सा कॉन्सेप्ट आपको मैं क्लियर कर दूं ताकि बाकी लोगों को भी समझ आ जाए कि vector space क्या होती है। आ, मैंने आपको बताया कि जब रेने डिकार्टिस ने, रेने डिकार्टिस, ये असल में रेने, ये बेसिकली डिफरेंट यूरोपियन लैंग्वेजेस के अंदर ये उमलाउटू इन्हें बोलते हैं और ये ऊपर आते हैं इनके, तो डेसकार्टिस, डिकार्टिस, इन्होंने जब अपनी अलजबरा को जब ज्योमेट्री के साथ लिंक कर रहे थे ना, उन्होंने हमें सिस्टम दिया था coordinate system, two D coordinate system, जिसको हम पेपर के ऊपर ड्रॉ करते हैं, जो मैं अब तब से कर रहा हूँ। और जिस स्पेस में हम रहते हैं इसको कहते हैं थ्री डी, यानी कि थ्री डायमेंशनल कोऑर्डिनेट सिस्टम। और मैंने आपको बताया कि इसको कुछ इस तरीके से आर टू के साथ शो किया जाता था और जाता है अभी भी मैथमेटिकल नोटेशन के अंदर। इसको हम बोलते हैं टू डायमेंशनल रियल स्पेस। अगर मैं इसको मैं two dimensional real coordinate space इसे बोला जाता है, two dimensional, two dimensional real coordinate space. तो ये बेसिकली होती क्या है कि ऐसी स्पेस जिसके अंदर आपके वेक्टर्स आ सकें। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि वेक्टर्स पे डिपेंड करता है कि अगर उसको किसी के साथ ऐड किया जाए, मल्टीप्लाई किया जाए, या उसके साथ छेड़खानी की जाए, उसको स्केल किया जाए एक को या दूसरे को, तो जितने पॉसिबल वेक्टर्स उससे बनते हैं उसको हम स्पैन ऑफ वेक्टर्स बोलते हैं। ठीक है, स्पैन ऑफ वेक्टर्स जो हैं वो किस स्पेस में बन रहे हैं। फॉर एग्जांपल किसी भी एक वेक्टर के अंदर अगर सारी की सारी two D space vectors possibility है कि वो सारे के सारे बन जाएं, तो उसको हम कह सकते हैं कि इसका जो स्पैन है वो आर स्क्वायर है, यानी कि two dimensional real coordinate space इसका स्पैन है, स्पैन ऑफ that vector. और दूसरा मैंने आपको बताया अगर एक ही लाइन पे आए तो उसको हम कहते हैं कि लीनियर इंडिपेंडेंस है उसकी। एक होता है जो बिल्कुल ज़ीरो पे रहे, उसकी कोई भी हमारे पास वेक्टर स्पैन नहीं होता। तो वेक्टर स्पैन का मतलब यही होता है। अब vector space की एग्जाम्पल मैं यहीं पे लेके आऊँगा, मैं यहीं से एक एग्जाम्पल कॉपी करता हूँ और आपके सामने यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और इसको फिर समझते हैं कि vector space क्या होती है। अब यहाँ पे अगर गौर करें, the, the vector space, this is a collection of, अगर इसकी डेफिनेशन देखी जाए तो ये एक कलेक्शन है किस चीज़ की, ऑब्वियसली वेक्टर्स की, that can be added together and multiplied by a scalar. ठीक है, ये वो सारे वेक्टर जो आपस में ऐड भी करिए जाएं और जब उनको मल्टीप्लाई किया जा सके किसी और स्केलर के साथ तो वो भी पॉसिबल हो। यानी कि मैं थर्टी के साथ मल्टीप्लाई करता हूँ, थ्री के साथ करता हूँ, so on and so forth. For instance all two dimensional vectors, जितने भी टू डायमेंशनल हमारे पास वेक्टर्स हैं जो एक्स और वाई कोऑर्डिनेट रखते हैं, ठीक है, from a vector space as they can be added and scales, ठीक है। अब ये क्या है कि जितने भी आर स्क्वायर यानी कि टू डायमेंशनल स्पेस के अंदर जितने भी वेक्टर्स हैं वो आपस में उनकी vector space है, यानी कि इस स्पेस में जितने भी वेक्टर्स हैं वो आपस में इस तरीके से कंबाइन भी किए जा सकते हैं और वो किसी भी एक स्केलर क्वांटिटी के साथ मल्टीप्लाई भी किए जा सकते हैं। सिंपल इज दैट। तो vector space यही होती है, the collection of vectors that can be added together and multiplied by scalars. तो अब मुझे बताएं कि ये जो एक लाइन पे वेक्टर्स होते हैं इनकी vector space क्या है? इनकी vector space वही वेक्टर्स हैं जो सिर्फ इस लाइन के ऊपर हैं, ठीक है। अब जो दूसरा मैंने आपको बताया कि कहीं पे भी वेक्टर बन सकता है इनका और किसी के साथ भी ये ऐड अप किए जा सकते हैं स्पेस के अंदर, ये इनकी आर स्क्वायर स्पेस है, ये एक लीनियर स्पेस है, यानी कि लीनियर डिपेंडेंस की बेस पे है, और ये हमारी लीनियर इंडिपेंडेंस है। अब तीसरी मैंने आपको बताई ज़ीरो वाली, वो इसमें आती नहीं है क्योंकि ज़ीरो में वेक्टर ही कोई नहीं आ रहा। सो ये हमारे पास vector spaces का कॉन्सेप्ट होता है। होपफुली ये आपको क्लियर हो गया होगा, अगर नहीं क्लियर हुआ तो इसको और भी डिटेल में देखिएगा, and then we will move forward towards our matrices. लेकिन उससे पहले भी काफ़ी कॉन्सेप्ट्स हैं जो समझने वाले हैं, but I think today this is enough to understand और होपफुली आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी।